हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। और आज की जो शॉर्ट ट्रिक है वो है संख्याओं का योग, लेकिन उसके अंदर भी कौन सा, ओनली इवन, केवल सम संख्याओं योग निकालना हो तो कैसे निकालते हैं, तो उसका फॉर्मूला होता है x multiply x plus one. और x क्या है उसके लिए मैंने लिखा है कि x का मतलब है जितनी सम संख्या इवन नंबर होंगे, मतलब आप जहां से जा रहे हो वहां पर बीच में कितनी सम संख्या पड़ी है वो लेना है। अब सम संख्या निकालने के बहुत सारे तरीके होते हैं, मैं आपको एक तरीका सिखाता हूं। जो हम गिनती लिखते हैं एक दो तीन चार पांच छह लिखते हैं, उसमें एक क्या है विषम, दूसरा क्या होता है सम, मतलब first odd second even, third वापस ऑड फोर इवन, मतलब एक सम एक विषम ऐसे चलता है। मतलब ये पेयर में चलते हैं, मतलब अपने अपने जोड़ी बनाते हैं, एक सम विषम सम विषम ऐसे। तो दोस्तों देखो क्या है समझना आपको, अगर मैं आपको सीधा बोलूं कोई फॉर्मूले से नहीं जाना हो तो फिर आप समझना, एक से दस तक कितनी सम संख्या और कितनी विषम संख्या है, तो कभी भी अगर लास्ट संख्या इवन आ जाए, सम संख्या आ जाए, तो इसको डायरेक्ट आधा कर लो। तो सम संख्या का आधा करोगे तो इसका मतलब है दस संख्याओं का आधा पांच और पांच, मतलब पांच क्या हो गई सम, तो पांच संख्या क्या हो गई विषम, तो पांच सम और पांच विषम, यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अगर मैं आपसे बोलूं कि एक से पंद्रह तक कितनी सम है और कितनी विषम है, तो इसको समझना, वरना इसका एक तरीका यह भी है कि 15 जब भी कभी लास्ट में ऑड नंबर आ जाए, विषम संख्या आ जाए, तो एक कम करके आधा करो सम मिल जाएगी, और इसमें एक बढ़ा के आधा करो तो विषम मिल जाएगी। लेकिन मैं आपको प्रैक्टिकली समझाना चाह रहा हूं कि रियल में आप देखो तो कैसे, एक से पंद्रह तक पंद्रह संख्या होती है मैथ्स में। अब पंद्रह संख्याओं में लास्ट वाली क्या हो रही है, विषम संख्या होने से आप क्या करो, इसमें से एक कम करो, पंद्रह संख्याओं में से एक कम करो, कितने आई फोर्टीन, चौदह संख्या आई। अब चौदह संख्याएं अपना अगर पेयर बनाएगी, जोड़ियां बनाएगी, तो इसका मतलब है इसके अंदर सम और विषम देख लो। तो चौदह संख्या में सम कितनी संख्या हुई सात, और विषम कितनी संख्या हुई सात। और हमने जिसको छोड़ा है वो कौन से, तो ऐसे समझो कि एक से लगाकर चौदह तक, चौदह तक जो हो गई वो टोटल जोड़ियां बन गई, लास्ट में एक नंबर छूट गया पीछे, और तो एक नंबर जो छूट गया वो किसके अंदर जाएगा, वो विषम नंबर है, तो विषम के अंदर जाएगा, तो एक विषम बढ़ जाएगा। तो जब भी कभी लास्ट में विषम संख्या आए तो हमेशा विषम ज्यादा होती है, तो यहां से विषम संख्या एक वापस बढ़ा देंगे, तो सम संख्या कितनी हुई सात और विषम संख्या कितनी हुई आठ। अब एक से पचास तक देखो, अब पचास तक है तो पचास का बराबर आधा हो रहा है, तो इसका मतलब पेयर बनाने के हमें दिक्कत नहीं आएगी। पचास का आधा पच्चीस सम और पच्चीस से क्या होगी विषम। लेकिन अगर बात हो वन टू थर्टी फाइव, पैंतीस तक, कि एक से पैंतीस तक सम संख्या कितनी पड़ेगी, तो एक से पैंतीस है। अब बहुत सारे आधा करना, कौन सा करना है, ऐसा नहीं सोचो तो ऐसे करो, थर्टी फाइव बोला मैंने, थर्टी फाइव तक जाना है तो आप क्या करो, एक कम करो, इसमें से एक कम करोगे तो हमें कितना मिलेगा, थर्टी फोर, चौंतीस मिलेगा। अब इसका आधा आधा कर लो तो थर्टी फोर का हाफ हाफ सेवनटीन सेवनटीन सत्रह सत्रह हो गया, तो सत्रह सम है और सत्रह ही क्या है, विषम है। अब क्या हो रहा है, एक विषम ज्यादा है तो विषम बढ़ जाएगी, तो सत्रह प्लस एक अठारह, तो विषम कितनी हुई अठारह और सम कितनी हुई सत्रह। क्लियर? मतलब ये आपको मैंने सिर्फ क्या सिखाया अभी तक कि कितनी सम है और कितने विषम है। अब आते हैं हम कि सम का योग, कि उसको टोटल कैसे करते हैं उसके लिए। तो सम का योग कैसे निकालते हैं वो देखते हैं। चलो, तो आपसे अगर पूछा जाए कि एक से लगाकर दस तक, एक से लगाकर दस तक केवल सम संख्या जो है उनका योग निकालो, केवल सम संख्या योग, तो हमें x की वैल्यू निकालनी, x का मतलब है जितनी सम, तो एक से दस तक में कितनी सम हुई पांच, तो सम का योग कितना होगा, जितनी सम संख्या हो उसको अगले वाले से गुणा, अगले वाले से मतलब पांच के बाद क्या आता है छह, छह से गुणा, तो छह इंटू पांच कितना हो गया तीस, ये हो गया अपना आंसर। तो एक से लगाकर दस तक सम संख्या योग तीस होता है। चलो आगे देखते हैं। और अगर आपसे पूछा जाए कि एक से लगाकर पच्चीस तक केवल सम संख्या योग कितना होगा, एक से लगाकर पच्चीस तक, तो पच्चीस में से मैं क्या करूंगा, एक छोड़ दूंगा पहले, कितना हुआ चौबीस, और चौबीस का कर दूंगा मैं आधा आधा, तो ये हो जाएगा इवन सम बारह और ऑड विषम तेरह, क्योंकि बारह तो है ही है और प्लस एक इधर से बढ़ जाएगी, लेकिन हमें निकालना है सम का योग। तो सम का योग अगर निकालना हो तो क्या करेंगे, जितनी सम संख्या होगी उसको नेक्स्ट वाले से मल्टीप्लाई करेंगे, और 12 मल्टीप्लाई 3 होता है 156, मतलब एक सौ छप्पन। ये होता है सम संख्याओं का योग। ठीक है, अब आता हूं आपको आगे, प्रथम दस सम प्राकृत संख्याओं का योग ज्ञात करो, मतलब first ten even natural number, तो इवन नेचुरल नंबर का हमें योग निकालना है। अब हम आते हैं यहां पर फॉर्मूला है x multiply x plus one, और x का मतलब क्या है, जितनी सम संख्या हो। अब बहुत सारे स्टूडेंट क्या देखते हैं यहाँ पे कि दस तक गिनती गिननी है या दस सम लेनी है, तो याद रखना क्या लिखा है, प्रथम दस सम प्राकृतिक संख्या योग, मतलब आपको दस सम संख्या लेनी है। तो दस सम संख्या लेनी है तो इसका मतलब है दस सम संख्या के लिए आपको गिनती बोलनी पड़ेगी बीस तक, लेकिन हमें उधर की जरूरत नहीं है, क्योंकि x का मतलब क्या होता है, जितनी सम संख्या हो, और सवाल वाला खुद कह रहा है कि कितनी सम संख्या है दस, इसका मतलब x की वैल्यू कितनी हुई दस हुई, तो दस इंटू दस के बाद क्या आता है ग्यारह, तो टेन मल्टीप्लाई इलेवन, तो टेन मल्टीप्लाई इलेवन कितना हो गया वन वन जीरो, मतलब कितना हुआ एक सौ दस। क्लियर? तो जब भी कभी ऐसा योग पूछे सम का, तो सम का योग ऐसा निकालते हैं। ठीक है, और दोस्तों आपको पता है जैसे दो तीन मिनट का टाइम निकालो रोजाना, मेरी दिन की दो शॉर्ट ट्रिक आती है, दो तीन मिनट का टाइम निकालोगे चलते हुए, घूमते हुए, फिरते हुए, क-, बैठे हुए, तो आप रोज जो है मैथ्स का कुछ न कुछ जरूर सीखोगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं वापस अगली वीडियो में जिसमें हम पढ़ेंगे विषम संख्याओं का योग।